Hello and welcome to Telly Express, your one stop destination for all entertainment news. और दोस्तों Indian idol 13 से आई है बड़ी खबर। जी हाँ, Alia Bhatt की वजह से ranbir kapoor ने जोड़े deboshmita के आगे हाथ। जी हाँ, हैरान हो गए सब कंटेस्टेंट्स। वेल दोस्तों, क्यों ranbir kapoor को ज़रूरत पड़ी deboshmita के आगे हाथ जोड़ने की और क्यों वो Alia Bhatt बनी बड़ी वजह? क्या है पूरी खबर बताएंगे आपको आज की इस रिपोर्ट में, लेकिन उससे पहले करें चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को करें लाइक और शेयर। वेल दोस्तों, ranbir kapoor और Alia Bhatt ने बुलाया deboshmita को अपने घर, वो भी होली के फंक्शन पे, और deboshmita ने वहां पर परफॉर्म भी किया। उनकी परफॉर्मेंस धमाकेदार थी, लेकिन दोस्तों परफॉर्मेंस के बाद जब वो स्टेज से उतर कर आई तो ranbir kapoor ने कुछ ऐसा कर दिया कि वहां खड़े सब लोग हैरान हो गए।
तो दोस्तों, ऐसा क्या किया और क्यों किया ranbir kapoor ने? जैसे ही deboshmita अपनी परफॉर्मेंस दे के स्टेज से नीचे आई तो ranbir kapoor ने जाकर जोड़े उनके आगे हाथ। दोस्तों, ranbir kapoor ने Alia Bhatt की वजह से deboshmita के आगे हाथ जोड़े, क्योंकि यह Alia Bhatt का बहुत बड़ा सपना था कि deboshmita उनकी बेटी के लिए उनके किसी फंक्शन में गाना गाए, जो कि अब पूरा हो गया। तो ranbir kapoor ने इसी खुशी में deboshmita के आगे हाथ जोड़ के उन्हें कहा कि आपने मेरी बीवी का एक सबसे बड़ा सपना पूरा कर दिया, अब आप बस दुआ करें कि हमारी बेटी भी आप जैसी सक्सेसफुल सिंगर बने। मैं चाहता हूँ मेरी बेटी भी आपके जैसा गाया करे और हमारा नाम रोशन करे, जैसे आप अपने माँ-बाप का नाम रोशन करती हैं। वेल दोस्तों, इतने अच्छे वर्ड्स, इतने अच्छे शब्द सुनने को मिले deboshmita को ranbir kapoor से। तो दोस्तों, आपका इस बारे में क्या कहना है हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। वीडियो को करें लाइक और शेयर।